अधापन आणि खिन एक जावाचा प्रोग्राम रन करून पहू। तर हाँ प्रोग्राम रन करने सथी तुम्हाला तुम्चा ब्लू जेचा प्रोग्राम पहलेंदा उगडावला गेल कॉंप्यूटर बर आणि तेचा मदे एक नवीन प्रोजेक्ट तैयार करा। अनि त्या प्रोग्राम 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 प्रो तर यहां ठीकाणी आपण व्यववेगरी चार क्लासीस बनो लिया है तर तयो मदम जो मेन एक्जीक्यूटेबल क्लास है जए अपण एग्जीक्यूटेबल स्टेट्मेंट्स देलörtी तो दो अघज आ याचा मदे जो क्लास ऑहे टेस्ट अंडर्स कॉर फ्रूट्स टेस्ट अंडर्सकोर फूट्स यह नवने तुम्ही तुम्य चा बनवा या टिक अडिस्ट च्यापिटल आ है आछी फूट्स मधीई कि यह खाम्द किलें ट इंँच्छा एक प्रोक्रम ऊल्रेडी टेक्स्त धीसेलGO त्याला खाल कrant्रोबर करें आछ नहीं के लिया नल्ड मतिल्यो क्षेज तंट इन सबीकल Too सillon पलिक प्रणाना डेफाल्ट जो यह उड़नी अधो तो तुन्माला डिलेट कर आवला अगे आणी बीदीकल अनलें और अध्यो मिलेLAFT 21005 है test fruits टहाचा मदे तयला paste करा paste के ले नंतर टेला save करा और save के लन अंतर compile करा तर अंडर हाद प्रोग्रम कसा रन होतो ते पहो आपण कसा ले लेला है तो या ठीकरिये आपन तीन पहले यांता classes बनो लेला है तर पहला जो है टेस नाव है class mango दूसरा है class apple, तिसरा है class grape. आणि या प्रत्य class माद truck hè आपन एक एक function बना लेले है तब तया function छे नाव जे या test हें, तिनी class माद ए एक च नाव दिले ले है या ठीका नी वेविगली नावे जरी डिलेली असली तरी कई फरक बढ़त नहीं और एक जरी नाव असली तरी तेचा मनें कई confusion सो problem नहीं public wide test अणि तेचा नंतर हाजो function है तो function आपन या ठीका नी अजय तेची एक्जीक्यूटबल है तो function काय करतो कि फक्त एक statement प्रिंट करतो system.out.println यम्मी या ठीका नी जे कही पुरी पोड़ते मुणून मी या ठीका नी कमी शब्द लेलेले तो आपला एक क्लास जला class mango आणि तेचा नंतर दुसरा क्लास है तो ये तीनी independent classes है दुसरा क्लास है apple तेचा मदे परत अपल बदल एक आप लेला statement दिसेल तीसरा क्लास है grape तो तेचा मदे सुद्धा एक statement दिसेल तर अशयरी तिने या ठीका नी आप लेकड़े तीन classes है तीन classes वेगड़ा ना वने आए तो आणि तीन classes मदे तीन functions है तो आपन बगू कि या classes सा अपन वापर कसा करो शकतो मंजे या class person आपन अब्जेक्ट कसा तयार करो शकतो तुम्ही कराचित आएक लेसेल की जावा इज अब्जेक्ट ओरियेंटेड प्रोग्रामिंग तर याचा मदे अब्जेक्ट मंजे ने उमका का है तर अब्जेक्ट का है अस्तते आता आपन बगू आता आपला जो मुख्य मंजे class है टेचे नाव है हाचे पडेक्ट अंडर स्कोर फूट्स पॉब्लिक क्लास्स टेस्ट अंडर स्कोर फूर्स अचा मदे आपन में मेंच्यन मजे sociedade कर तो प्ब्लिक static wald main string square brackets आणि a$rgs याचा पूर्वीचा वीडियो तुम्हóc माज़र पहला सेल तो ए जिचा मधे string args नंतर मी हे square brackets लीली ले होते तो टी मजी error होती और मला अट ते general concept आसा है कि string चा नंतर तो महला हे जे brackets है ते ड़्यावे लगताथ तो string और स्क्वेर ब्राकेट्स और args और हाज में में फंक्चन है तो में फंक्चन आपन या ठीका भी है करतो ये तिया मेन फंग्च्ण मेंदे कये-कय आपनि करू शक्तों तरहें तिह ही का IGHड़ है आपि लाइंची से अ सपने हारर प्रचा के जलों को सब्सक्राइब ला और सब्सक्सों परना अबसे लैपल लेर भी फ Strange उसमेद क्रें इत्चतक घार ञेC वहरेबल कुठ्ली आसु शक्ते M, M1, M2, Q1, मैंगो हपूस हुदा तुम्ही लिव शक्ता, कही लिव शक्ता, वहरेबल है तुम्ही तयार कुरू शक्ता, कुठ्ली नाू, और वहरेबल तयार के लेन अंतर, आपन ट्या वहरियेबल मदे या कलास चे एक अबजेक्ट तयार करतुं आनि ट्याला त्यrh चे इंस्टन्ज तयार करतुं तो नवीन ओज़ेक्ट तयार करने सधी न्यू नावाचा क्योई वाड आपर ला दतुं तो या था वापर का सकेला था तो न्यूँचा, न्यूँ मैंगो आनी ये डोन ब्रैकेट्स, ओपनिंग आनी क्लोजिंग ब्रैकेट, न्यूँ मैंगो, आता या ठीक आनी, नुस्ता मैंगो आनी मैंगो ब्रैकेट मेंदे काई फरा रखाए, mango है आहे class चे नाओ तर mango आणि ये जे brackets है थे ये तेचे constructor यहला मनता है default constructor हाजो class आए या class चा default constructor का है असेल तो असेल mango आणि brackets तर ज़र आपना से लिले m is equal to new mango तर तेचा मुले mango या class चा एक object तयार होईल आणि तो object m मदे store होईल मंजे नेमका का है कि m हाँ आपला नवीन object है m is an object of the mango class आता या जा दोनी ओली है तो mango m आणि m is equal to new mango या दोनी ओली आपने एकाज ओली मदे लिऊशक्तों त्यासे apple a is equal to new apple तो रेचा मदे variable declaration आणि तसेच constructor आणि न्यूचा वापर है दोनी एकाज ओली मदे करो शक्तों तरहे तुमचा दर लक्षा ता अले सल तुम्हाला है तुम्हाला समधना सड़ी है सोपेज आत असल तरह तुम्ही अशा बद्धति ने लिहूँ शक्ता दोन ओली मदे तरह दोनी पद्धति ने तुम्हीं लिले तरही syntax error होत नहीं grape g is equal to new grape तर या ठीकड़ी आप लेला ma अनि जी यह 3 objects मीडाले लेट यह 3 objects है या 3 class चाहत लक्षा दोगाँ यह object-oriented programming मैं आपन पहले नंदा class त्या class चाहत का अपन object त्या class चाहत आए का अपन object त्या object आपन programming मधे वापर तो आता ते कसा वापर तो तरह तैह आता यह यह जय आप लेक्ड़ेक्ट्स हाहत M, A, G आता हे जो अब्जेक्ट्स है हे अब्जेक्ट्स काई करूशकता तो या क्लास मद हे जो फंक्शन है त्या फंक्शन ला ते या ठीकानी रन करूशकता तर M.Taste अनि हे ब्रैकेट्स असिजर ली ले तर Mango मदला जो टेस्ट नावाचा फंक्शन है तो या ठीकानी रन होईल तर ही तीनी नावे वेगली जरी आसती तरी तैचा इफेक्ट तो जालासता A.Taste तर Apple या क्लास मद हे जो टेस्ट नावाचा फंक्शन है तो या ठीकानी रन होईल G.Taste ग्रेप नावाचा क्लास मद हील जो टेस्ट नावाचा फंक्षन है तो या ठीकनी रन होईल तर ती नावे ही टीनी सार्कीजरी असली तरी तरी तयांचे आउट्पूट है ती वेगले वेगले है तर यह चान अंतर तुम्ही जर अल्रेडी हा प्रोग्राम तुम्चा नवीन बनो लेला प्रोजेक्ट मधे न कंपाईल करा सकतार क्या है कंपाईल के लिए नां, तर कंपाईलेसन दन तुम्हाला, स्क्रीन चा खाल्चा बज़्या मेसेज mm7 जर तेचा कई तुम्हाला तसा एरर मेसेज दी सुनी तर कंपाइलेशन यशा स्विरित्याज पूर्ण जाले तर हाजो होड़्चा स्क्रीन आये तो बंद करा आणि तेचा नंतर टेस्ट फ्रूट्स नावाच्वा जो क्लास सा आइकोन तुम्हाला दिस्तो तेचा और राइ छिनेक तुम्हाला एक विंडो दिसेल, मेथड कॉल नावाच्हा, त्याव इंडो मदे, ओके वर क्लीक करा, ओके वर क्लीक केला नंतर, एक नवीन विंडो पॉप on, साधारन स्क्रीन चा, डाव्या कोप्रें मदे तर हीजी डाव्या पॉप्रें ली विंडो अ यहे, ज़ तोड़े से ड्रैक करूं मोठे करा तो तैचा मधे आपन जे आउट्पूट टेक्स्ट चे जे आउट्पूट दिले ले ते तुम्हाला तैचा मधे दिसुनेल तर आशारीतिने आपन जावा मधे classes चा वापर करूं classes पासुन objects तैया objects पासुन आपन जे functions आये ते functions आपन run को रुशक्तो तरका या पुडिल भाग आपन पुडिल विडियों में दे पाहूं